स्टार्टिंग एक लाग से लगवाग दीस लाग की कारें हेई गाइज वेलकम बैक टू माइच चैनल पुजा ब्लॉग आई होप गाइज यू आर वेरी बेल डूरिंग दिस लॉगडाउन और मैं भी अच्छी हूँ आईनू की वीडियो आने में थोड़ा लेट वा पर वह कहते है ना कि देर आये पर दुरुस्त आये तो गाइज मैं आज पहली बार अपने चैनल पर सेकेंड हैं कार का वीडियो अपलोड करने वाली हूँ तो गाइज अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी अभी आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे एंड बैल आइकन को प्रस करना बिल्कुल ना भूले ताकि नाटिफिकी के दर आपको सबसे पहले मिल जाए अब दिना देर किये चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं आप पीछे देख सकते हैं मैं कहां आई हूँ पोदार आटो मांट तो कि यह वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो गाइस चलिए सर से जानते हैं सर आपका नाम क्या होगा तो सर आपका वेलकम है मेरे यूटूब चैनल में आप मेरे सब्सक्राइबर को यहां का प्रॉपर एड्रेस बता दीज़े राची कोकर चोब कोदार मोटर रियल बेग जी कोकर चोब काता तोली के बीच में पढ कोकर के बीच में पढ़ता है हमारे पास दो सोरो में एक कोकर चोप में एक कोकर चोप से आगे है एक पाएं साट एक देहने साट को आज आज आपके आप बजट कितने से कितने रेंज का स्टार्टिंग का स्टार्टिंग का स्टार्टिंग एक लाग से लगवाग दीस चल जा सकता है तो आप कौन-कौन सा कार दिखाना चाहते हैं आपको अभी दिखा देते हैं इसके बाद भीड है अच्छा है अच्छा है तो गाइस वीडियो बहुत इंट्रस्टिंग होने वाली है तो स्वाइप अप मत करें चैनल को स्किप करने से पहले पूरा देखे तो अब चलिए एक-एक करके जानते हैं कार के बार में तो सर पहला कार आप कौन सा दिखाने वाले है यह वीड से स्टार्ट करते हैं अच्छा कुए तो तो सर यह कितना किलो मेटर चला हुआ है डिया मात्रे 45 जा चली हुई है 45 ताउसल यह चली हुई है और इसका जो ऑनर कौ प्रोफाइल दिखा सकते हैं तो गाइस यह विसके अंदर का इंटिरियर आपको दिखाती हूँ तो सर अंदर से तो इंटिरियर मैंने अपने विवर को दिखा दिया अब तायर वेगरा के बारे में आप बताईए यह सोरूं टायर ही लगा हुआ है जी अमर एक का शॉरूं जैके का टायर लगा है जैके का टायर है आप तायर देख सकते हैं न्यू है तो गाइस आप दूसरे कार के और चलते हैं और जानते हैं कि आप दूसरा कार को सा है सोरूं में बताईए इसका नाम क्या होगा यह आइट्वेंटी है आइट्वेंटी है अच्छा कितना किलोमेटर चला हुआ है यह ब्यालीज जाजार जैए लिए ब्याली ज़्यजार नमबर प्लेट कौन सा है यह अपर मिझा जमसेदफूर नमबर है जमसेदफूर का नमबर प्लेट है और फस्स पैंट सेकेंट इस बाइन आई और इसनल तो गाइस आप देख सकते हैं कार को एक भी वगरा नहीं है इस पर फर्स्ट टॉनर है टायर भी आई आप टायर भी देख सकते हैं तो रूम का टायर ही लगा हुआ है और आपको मैं आप इसके अंदर का इंटीरियर दिखाती हो अब देख सकते हैं इसमें जो कवर लगा हुआ हो वह भी बिल्कुल नया है इविन पेपर जो लगा रहता है कार का वह भी अभी तक लगा हुआ है तो कार आप ले सकते हो बहुत ही अच्छा है एक तब फ्रेस्ट लीक रहा है और मात्र 22,000 किलोमेटर ही चला हुआ है तो आप इसका कॉस्प्राइज बताएं तो पांच लाग पचीज पांच लाग पचीज अजार फर्स्ट ओनर कार पास्ट अंज गाड़ी है जम्सेटों नंबर है अब देख सकते है गाड़ी पूरा न्यू कंडिशन में ब्याली जर चला हो मात्र ब्याली सब्सक्राइज कितना देगा सब्सक्राइज मैं आपको दिखा रही हूं इस पर एक भी स्क्रेचेज बगारा नहीं लगा हुआ तो आगे जमाल भी हमें को इस कार के बार में बताएंगे भाई आप बताएंगे यह को सब्सक्राइब अब इसके अंदर का इंटेवियर में आपको दिखाते हूं और आप नोटीस कीजिए इस पर एक भी स्क्रेचेज नहीं है और और आपको पता ही है फ्रस्ट और भाईया नहीं भी बताया तो गाइस इसके अंदर का व्यू देखिए बिलकुल कहीं से भी कोई भी यहां तर की सीट कवर भी बगएरा फ्रेश दिख रहा है बैक कवर भी देख सकते हाराम से दो-तीनार में बैठ सकता है जगह है तो गाइस अभी आपने इसके अंदर का इंटिरियर व्यू देखा अब इसके कॉस्ट प्राइस के बारे में चलिए भाईया से जानता है यह कार्तु मैंने देख लिया व्यू भी दिखा दिया अब आप इसका कॉस्ट प्राइस बताइए इसका 4,75,000 और ट्रांस्पर चार्जर इंसॉरेंस वे कह रहा है इसका सब अलग से लगे अलग से लगे अगर कोई मतलब कैस में ले रहे तो पांच हजाए अगर आप कैस में लेंगे तो आपको 5,000 पढ़ता है और अगर फाइनांस कराएंगे तो साथे 7,000 पढ़ेगा और गाइस चलिए अगले कार के बारे में जानते हैं आप बहिया बताएंगे सब्सक्राइब इसायर है इस अश्चार आप देख सते नंबर आप देख सते नाची नंबर है और गाड़ी फुल कंडिशन में फुल कंडिशन है फुल कंडिशन में लाड़ी है यह कॉन सा है यह पढ़ जाए आपको 2000 तैरो मोड़ पैट्रोल यह डीजल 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 ओके और तायर तायर वगेरा सारा नहीं है सेवेंटी परसंट है सेवेंटी परसंट रटा है और यह काड़ी आर्शाथ हजार शिक्स्टी एट थाउजन किलो मेटर चल लग चुका है तो अब इसका इंटीरियर दिखाती हूं मैं आपको इंटेरियर व्यू तो गाइज बहुत अच्छा है आप नोटीस कर सकते सीट कवर वेगेरा पर कोई स्क्रेचेज वेगेरा नहीं है फ्रेस है अंदर से पूरा तो आप मैं भया से इस कार का कॉस्ट प्रैज जानना चाहती हूं भया आप कॉस्ट प्रैज बताई इसका तीन लाग पचीस हजार आप दूसरी कार के बारे में जानते हैं बहा से यह क्रेटा है क्रेटर यह सकेंड टॉप मोडल सेकेंड टॉप मॉडल लाइव चावालिस हजार क्रेटर टॉनल पाड़ी यह पारी नंबर प्लेट है तो यह हजारी बाग का नंबर प्लेट है गाईज आप देख सकते हो कितना किलोमेटर चला हुआ है और यह सोरूम के अंदर ही रखा हुआ है तायर वेगरा के बारे में चांगते हैं भई ऐसे लगा हुआ है देखिए जो टायर लगा हुआ है वह सोरूम का ही है चेंच नहीं है रही डिए बाकिया तो मैंने नहीं दिखाया अब बैक तायर इसका देखें अब मैं आपको इसका इंटिरियर व्यू दिखाते हैं कि अंदर से आप तेख सकते हैं कवर एकदम नू है और सीजा वे गेरा सब्ट्रेस दिख रहा है कहीं से भी कोई डामेज नहीं है तो भाया आप इसका कॉस्स प्राइज बता दीचे आठ लाग पच्छतर अजार तो अगर कोई यूटूब के थ्रू आएगा तो कुछ नेगोशियेट करेंगे तो गाइस नेगोशियेशन है अब चलते दूसरे कार के बारे में भाया से जानते जो मेरे सामने ब्लू कलर में ह अब ए बेलेनू है अच्छा सकंट टो बंड dialect 2 नंबर पिलेट कर दो हजार यह दोensorには दोस्ते हम आपquis लेनी रच सोला ओने तोमोडल का अब मेरे पास तीन ब्लेन हो diff Councillor wh the ignore इनौ पाइच लास पाजाघला तो गाईच तीनो का जो प्राइज है मतलब तीनों कशो प्राइज पाजें पाज लांग पशेतल सब्सक्रेश स्क भाइच व्यानिग है अभी चूरЭ का्तव्याज लाग पिखेट्टर wurden तो बिकोज वह अबेलेबल यहां नहीं है मैं आपको सेकेंड वीडियो में उसका व्यू जरूर दिखाऊंगी अगर आपको रिक्वाइम हैं तो आप कमेंट करके बताएगे का आप टायर विगरे के बारे में देखते हैं अब इसका इंटिरियर व्यू आपको दिखाते हूँ तो गाइज आप अंदर से देख सकते हैं इसका जो सीट कवर है बिलकुल नया एंड फ्रेश देख रहा है कहीं से भी कोई भी स्क्रेच ज़्यू नहीं है गाड़ी एकदम फ्रेश है आपको सोचने की बात नहीं एकदम न्यू है यह जो सीट कवरी सब देखा है अंदर में सब कुछ लगा हुआ है आपको लगाने की ज़रूरत नहीं है अब आगे जानते भाया से इसके कॉस्प्राइज के बारे में अब आप प्रएज पांच लाग पश्टर है तो आपने पहले है नोटिस के था मैंने फिर से एक बार रिपीट कर लिया इस गाड़ी का जो कॉस्प्राइज वह पांच लाग पश्टर हजार है परस्ट और हैं और और मातर यह 48 हजार किलोमेटर यह चला हुआ हुआ है 2016 मॉडल है तो आप नोट कर लिए आपको मेरा पहला सेकंड हैं कार का वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा अगर आपको किसी और कार का रिक्वाइमेंट है तो आप मुझे उस कार का डिटेल कमेंट बॉक्स में आके मैसेज कीजे और कमेंट कीजे मैं आपको उसके बारे मे सेकंड वीडियो में बताऊंगी अगर आपको कोई भी रिक्वाइमेंट है कोई भी जरूरत है तो जमाल बहिया यहां पर आपको एबेलेबल मिलेंगे जमाल बहिया से आप कांटेक्ट कर सकते हैं मैं इनका नमबर और यहां का प्रॉपर राट रे डिस्क्रिप्शन में ड जमाल बहिया था है